Turbocharger एक ऐसा उपकरण है जो कमज़ोर इंजन को बाहुबली बना देता है। ये इंजन के एग्जॉस्ट गैसेस पर काम करता है। इसमें एक कंप्रेसर रहता है जो हवा को कंप्रेस करके इंजन में छोड़ता है। इससे हमारा इंजन ज़्यादा खुल के सांस ले पाता है, जिससे वो तेज़ भी भागता है और अच्छी माइलेज भी निकाल के देता है। जानकारी के लिए आपको बता दूं कि टर्बोचार्जर्स की रोटेशनल स्पीड दो लाख अस्सी हज़ार आरपीएम तक जाती है, यानी कि एक सेकंड में कंप्रेसर 4666 टाइम्स घूमता है। टर्बोचार्जर्स की पूरी कहानी समझने के लिए ऊपर दिए गए आई बटन पे क्लिक करें। टर्बोचार्जर्स में एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है जिसे कहते हैं boost overload. Exhaust gases turbo turbine से डायरेक्टली कनेक्टेड रहता है जो कंप्रेसर को घुमाता है। अब समझिए कि आपकी गाड़ी ढलान से उतर रही है। यहाँ आप गाड़ी एक्सेलरेट नहीं करेंगे तो आपका थ्रॉटल बंद रहेगा। ऐसे में पूरी हवा इंटरकूलर के रास्ते थ्रॉटल के पास जमा होने लगेगी। ज़्यादा हवा के चलते पैदा होगा बैक प्रेशर जो इंटरकूलर में एंटर करते हुए कंप्रेसर व्हील तक जाता है। बैक प्रेशर के चलते इंटरकूलर के स्पोर्स जो बहुत बारीक होते हैं वो डैमेज हो जाते हैं। साथ ही साथ कंप्रेसर व्हील भी कुछ इस तरह से डैमेज होता है। इसलिए यहाँ एक ऐसे आविष्कार का उपयोग किया जाता है जिसे कहते हैं ब्लो ऑफ वाल्व। इसका मैकेनिज्म बहुत ही सिंपल है। एक टर्बोचार्जर इंजन 50% ज़्यादा हवा फोर्स करने के लिए डिज़ाइन किया जाता है, इसलिए टर्बोचार्जर इंजन्स को फोर्स इंडक्शन इंजन्स भी कहते हैं। ब्लो ऑफ वाल्व को तकनीकी शब्दों में कहा जाता है वेस्ट गेट। यहाँ जो हमने देखा वो एक external wastegate है। External wastegate को ज़्यादातर एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड और टरबाइन इनलेट के बीच बिठाया जाता है। internal wastegate में भी ऐसा ही होता है, खाली ये अरेंजमेंट टर्बो के अंदर ही किया जाता है। ज़्यादातर वेस्ट गेट्स न्यूमेटिक कंट्रोल्ड होते हैं। वेस्ट गेट को कंट्रोल करने के लिए इंजन में जाने वाली हवा का ही उपयोग किया जाता है। जब सिस्टम में हवा का दबाव बढ़ जाता है तो दबाव के चलते एक्चुएटर कुछ इस तरह से काम करता है। ये एक्चुएटर मैकेनिकल लिंकेजेस की मदद से टरबाइन साइड में मौजूद वाल्व को कुछ इस तरह से खोलता है। आपको याद दिला दूं कि टरबाइन साइड से हॉट एग्जॉस्ट गैसेस एंटर करते हैं और टरबाइन को घुमाने के बाद कुछ इस तरह से बाहर जाते हैं। अब जब ब्लो ऑफ वाल्व को खोला जाता है तो टरबाइन को घुमाने वाले एग्जॉस्ट गैसेस वाल्व से बाहर निकलते हैं।
इससे टरबाइन की रोटेशनल स्पीड कम हो जाती है। टरबाइन की गति कम होने से कंप्रेसर भी थोड़ा धीमे घूमने लगता है, जिसके चलते इंजन में कंप्रेस होने वाली हवा भी कम होती है और इस तरह टर्बो को बूस्ट ओवरलोड होने से रोका जाता है। हमारी पिछली वीडियो में अपना बहुत सारा प्यार दिखाने के लिए शुक्रिया। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव एनिमेटेड कंटेंट देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और comment section में भी अपने व्यूज़ शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए JAI HIND.